हिंद दोस्तों, All Indian jobs में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं महाराष्ट्र पुलिस की जो भर्ती निकली हुई है उसके टोटल कुल पदों की संख्या में बता दूं आपको 3450 कुल पद हैं जो आपको डिस्प्ले पर दिख रहे होंगे। इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दीजिए। अगर आप ट्वेल्थ पास हैं तो मैं बता दूं आपको कि इस फॉर्म का ईजिली भर सकते हैं आप, पूरे भारत के लिए है। आप भारत के किसी राज्य से बिलोंग करते हैं, आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। चलिए ले चलते हैं वीडियो को। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप बता सकते हैं। तो फ्रेंड बता दूं आपको एक एक चीज़ मैं क्लियर करते चलता हूं आपको। यहाँ मैं बता दूं महाराष्ट्र पुलिस कांस्टेबल 2019 की भर्ती हुई है, जिसमें आपको पूरी डिटेल्स इस वीडियो में आपको बताई जाएगी। भिन्न भिन्न पदों के लिए अलग अलग पोस्ट इसमें बांटे गए हैं। तो सबसे पहले बता दूं, अगर आप ओबीसी और जनरल से बिलोंग करते हैं तो आपको चार्जेस लगेंगे 450 रुपया। और किसी भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं, किसी भी महाराष्ट्र को छोड़ के, तो आपको 450 रुपया का चालान लगेगा। और बता दूं, आरक्षित श्रेणी के आवेदन के लिए 50 रुपये लगेगा, जो वहाँ महाराष्ट्र के होंगे उन्हीं के लिए। अदर स्टेट के होंगे तो आपको क्या बताया मैंने, 450 रुपये लगेगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। ये 3 सितंबर से अप्लाई शुरू है और 23 सितंबर तक इसका अप्लाई डेट है। बस आपको इसके बीच आपको इस फॉर्म को फिल कर देना है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। जो आपको पेमेंट का डेट दिया गया है वो आपको पेमेंट का डेट आपको मैं बता दूँ 23-सितंबर-2019 तक ही है। आप कार्ड द्वारा इसका पेमेंट कर सकते हैं, debit card, credit card, net banking जिस द्वारा। एडमिट कार्ड और परीक्षा डेट अभी शो नहीं है। जैसे ही इसका कुछ नया अपडेट आता है मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। चलिए जब तक कि नेक्स्ट में हम बढ़ते हैं। अब बात करते हैं एज की। एज से पहले मैं बता दूं आपको, आपका जॉब हो जाएगा तो आपको ओनली फॉर महाराष्ट्र में ही स्थित रहना है। अगर आप चाहें कि अपने राज्यों में ट्रांसफ़र हो जाए, ऐसा कुछ नहीं होता है, महाराष्ट्र ही राज्य में रहेगा। 30 सितंबर 2019 से आपको 18 वर्ष पूर्ण जाना चाहिए, अधिकतम 28 वर्ष होना चाहिए। इसी के बीच आपका एज होना चाहिए 18 से 28 के बीच। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। यहाँ आपको मैं बता दूं, पदों का नाम आपको यहाँ पूरा दिया गया है, किस पद में आपको फिल फॉर्म करना है, किसमें कितना भर्ती है, आप यहाँ देख सकते हैं। जैसे एसपी में आपको एसपी आर मुंबई में आपको एक हज़ार छियालीस पोस्ट है, छिहत्तर पोस्ट है। एसपी ठाणे में 100 पोस्ट है। इसी प्रकार आपको सारे में पोस्ट बांटा गया है। पूरी एक एक पोस्ट को आप देख लें, इसकी जानकारी आपको होनी चाहिए, तब आप किसी फॉर्म को अच्छा तरह से फिल कर सकते हैं। नहीं तो आप पहले फॉर्म इस तरह कोई पोस्ट में डाल देंगे तो आपको गड़बड़ हो सकता है, उसमें कम पोस्ट हो या ज़्यादा, आपको यह ध्यान रखना पड़ेगा। अब बात करते हैं शैक्षणिक योग्यता के बारे में।
शैक्षणिक योग्यता आपको बस इसमें मैं बता दिया, आपको ट्वेल्थ पास होनी चाहिए, बस उसके अलावा और कुछ नहीं चाहिए। आप अगर आप ट्वेल्थ पास है तो आप इजीली फॉर्म इसको फिल कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं इसमें। नेक्स्ट हमारा क्या आता है, फिजिकल। तो हाइट आपको वन एक सौ सत्तर सेंटीमीटर होनी चाहिए, ठीक है, जनरल कैटेगरी के आप है तो। और यहाँ हम बता दें आरक्षित श्रेणी से आप आते हैं तो आपको दो सेंटीमीटर आपका कम हो तो अभी भी चलेगा। और महिलाओं के लिए बता दूँ एक सौ one hundred fifty eight centimetre चाहिए सामान्य को, और इसमें भी आपको दो सेंटीमीटर कर दिया अन्य श्रेणी से आपको आरक्षित श्रेणी से आते तो आरक्षित यानी आपको छूट मिलता हो S C S T category के हैं तो उसी को बोला जाता है। अब बात करते हैं चेस्ट के, तो चेस्ट में बता दूँ आपको चेस्ट ही थोड़ा ज़्यादा यहाँ लिया जा रहा है, तिरासी से सतासी आपको चेस्ट होना चाहिए और श्रेणी में आरक्षित श्रेणी में आपको इक्यासी से पचासी होना चाहिए। आवेदन करने की तिथि आपको दे दिया गया है, तीस सितंबर से पहले आपको आवेदन कर देना है। तो फ्रेंड ये आवेदन ऑनलाइन होने वाली है, तो आपको ऑनलाइन आवेदन में क्या क्या चीज़ चाहिए आपको, जैसे यहाँ मैं बता दूँ, फोटो, सिग्नेचर, आपका प्रमाण पत्र होना चाहिए, जा, जाति प्रमाण पत्र, खेल सर्टिफिकेट है तो अवश्य होना चाहिए, शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए, तो आपको बहुत अच्छी बात है। भले खेल प्रमाण पत्र, शैक्षणिक योग्यता तो बहुत ज़रूरी है, शिक्षित आपको क्या क्या लग रहा है। तो फ्रेंड ये डिटेल आपको तो प्रोवाइड कर दिए, आप जाकर इसके वेबसाइट से खोल सकते हैं, W W dot Maharashtra police dot in से आप खोलेंगे तो आपको ये वहाँ से ओपन हो जाएगा और वहाँ से इस फॉर्म को फिल कर दीजिए। जल्द ही इसका प्रक्रिया शुरू होने वाली है। तो मैं बता दूँ आपको, पहले इसमें लिखित परीक्षा होगी, फिर आपको फिजिकल होगी। अगर आप लिखित परीक्षा पास कर जाते हैं तो आपको फिजिकल के लिए जल्द ही बुलाया जाएगा। इससे कोई भी अपडेट आपको चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लेकर आप बता सकते हैं। जब लेकर जय हिंद दोस्तों, नया अपडेट हम जल्द ही लेकर आते हैं।